और्टरिन कैपसूल अनीमिया के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है फोलिक एसिड नुक्लियोटाइड बायोसिंथिसिस से लेकर होमोसिस्टीन के रिमेथिलेशन तक कई शारीरिक कारियों के लिए आवश्यक है यह तेजी से कोशिका विभाजन और व्रिधी की अवधी के दोरान विशेश रूप से महत्वपूर्ण है बच्चों और वयसकों दोनों को स्वस्थ लाल रक्त कोशिकाओं का उत्पादन करने और अनीमिया को रोकने के लिए फोलिक एसिड की आवश्यक्ता होती है चिकित सक्के निर्देशा नुसार प्रयोग करें भोजन के बाद और्टरन कैपसूल पानी के साथ मौखिक रूप से लिया जा सकता है धन्यवाद